हेलो फ्रेंट्स तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वाइफाई राउटर ने वारे में जी हैं फ्रेंट्स आप सभी ने इसका नाम कभी न कभी सुना होगा और अगर आप इंटरनेट यूजर है और जानकारी रखते हैं इंटरनेट के जो डिवाइस से उनके इसका भी नाम कभी न कभी सुना होगा तो अगर आपको नहीं पता है कि तो आज की इस वीडियो में आपको बतानेवाला हूं कि आखिर वाइफाई राउटर होता क्या है और यह कैसे आपको एक इंटरनेट सर्विस प्रवाइड करे ने में आपकी हेलप करता है इतुनिंक स्टार्ट करते हैं और जानते हैं तो फ्रेंट्स मैं यहां पर आपको बताना चाहूंगा यह जो हमारा वाइफाइ राउटर होता है यह एक हाड़वेर नेटवर्क डिवाइस होता है जो आपके नेटवर्क के लिए स्तमाल किया जाता है तो फ्रेंट्स यहां पर स्टार्ट होती रहती है एक network से दूसरे network तक तो यहां पर यह जो हमारा router होता है इसका काम यह होता है कि यहां पर इन data packets को यह receive करता है और receive करने के बाद उस जो भी information उन data packets के अंदर उनको दी जाती है उस process को उसको कह सकते उस data processing में लेता है उसको analyze करता है और analyze करने के बाद जो भी devices आपकी router के साथ connected रहते हैं उन तक उस information को पहुंचाने का काम यह wifi router करता है तो फ्रेंड्स यहां पर basically अगर आप समझना चाहें तो wifi router एक ऐसा device है जो कि आपको internet की facility provide कराता है यहां पर आप इसको अपने घर में इंस्टॉल करा सकते हैं यानि कि आपको सेटप बॉक्स लेता है उसी तरिका कए एक आपको पास एक बॉक्स आएगा और एक बार इंस्टॉलेशन के बाद आपको उसमें कह सकते हैं मजने की कोसिस करें तो यहां पर आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि wifi router एक hardware होता है जो आपके एक computer network को दूसरे computer network से connect करता है तो यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह जो wifi router होता है इसको इससे आप कई सारी devices को एक साथ connect कर सकते हैं उनके इंटरनेट का access कर सकते हैं यहां पर इसकी जो लिमिट है वह है 250 डिवाइसिस को आप एक साथ कर सकते हैं हाला कि अगर इतने devices आप connect करते हैं तो आपकी जो इंटरनेट स्पीड होगी वह काफी ज्यादा कम आपको देखने को मिलेगी तो कुल मिलाके बात यह है कि आप अगर 10-15 डिवाइसिस यूज़ करते हैं तो आपको एक अच्छी कास स्पीड वहाँ पर देखने मिल जाती है लेकिन अगर लार्ज अमाउंट में याने की ज्यादा quantity में अगर डिवाइसिस को connect करते हैं तो वहाँ पर आपकी जो लाइव स्ट्रीमिंग है या फिर जो इंटरनेट स्पीड है वो काफी ज्यादा इसमें घड़ जाती है तो ऐसा कोई भी डिवाइस जो के इंटरनेट का इस्तेमाल करता हो आप उसके इसके साथ connect कर सकते हैं और असानी से उसके अंदर इंटरनेट कर सकते हैं तो फ्रेंट्स यह था वाइफाई राउटर मैं उमीद करूँगा कि आज की इस वीडियो में आपको समझ में आगया हुआ कि आखिर वाइफाई राउटर होता क्या है और यह कैसे काम करता है आपके डिवाइस के अंदर तो फ्रेंट्स अमीद करूँगा मेरी वीडियो आपको पसंद भाई होगी और अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं गया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल